इंडियन टीवी न्यूज, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।
नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडियन टीवी न्यूज। आइए आपको ले चलते हैं aaj ki badi khabar पर।
थाना तालबेहट पुलिस द्वारा चेकिंग के दौरान हिस्ट्री शीटर अंतर्राज्यीय शातिर लुटेरे अपराधी को पुलिस मुठभेड़ के दौरान घायल कर गिरफ्तार किया गया। 8 नवंबर की रात्रि को थाना तालबेहट पुलिस द्वारा आगामी त्योहार के दृष्टिगत जनपद में अपराधियों का सत्यापन के क्रम में जगह जगह चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें थाना तालबेहट पुलिस द्वारा पूरा कला मोड़ पर चेकिंग करते समय बिना नंबर प्लेट वाहन पर बैठे दो संदिग्ध लोगों को रुकने का इशारा किया गया तो दोनों संदिग्ध व्यक्ति भागने लगे, जिसमें एक संदिग्ध व्यक्ति द्वारा पुलिस चेकिंग टीम पर तमंचे से फायरिंग कर दी गई, जिसमें पुलिस टीम द्वारा आत्मरक्षार्थ में जवाबी कार्रवाई की गई, जिसमें एक संदिग्ध व्यक्ति को पैर में गोली लगी है तथा दूसरा संदिग्ध व्यक्ति
रेड हुई है, क्या है पूरा मामला, कौन गिरफ्तार हुआ है, कितने घायल हैं?
देखिए, त्योहारों के दृष्टिगत जो है लगातार चेकिंग अभियान जो है वो चलाया जा रहा है।
मौके से फरार हो गया। घायल व्यक्ति को तत्काल उपचार हेतु जिला अस्पताल ललितपुर भेजा गया है।
उसी के दृष्टिगत जो है आज सुबह में जो हमारा तालबेहट का कस्बा क्षेत्र है पूरा कला रोड, वहाँ पर बिना नंबर प्लेट की जो है गाड़ी पे दो संदिग्ध व्यक्ति जो है और वो दिखाई दिए थे, जिनको पुलिस टीम के द्वारा जो है चेक करने के उद्देश्य से उनको।
घायल अभियुक्त के कब्जे से एक अदद अवैध देशी तमंचा 315 बोर व एक अदद जिंदा कारतूस 315 बोर व एक अदद खोखा कारतूस 315 बोर व एक अदद मोटरसाइकिल बिना नंबर प्लेट भी बरामद हुई है। संदिग्ध फरार व्यक्ति की गिरफ्तारी हेतु टीमें गठित कर पुलिस द्वारा तलाश किया जा रहा है।
रेड हुई है, क्या है पूरा मामला, कौन गिरफ्तार हुआ है, कितने घायल हैं?
देखिए, त्योहारों के दृष्टिगत जो है लगातार चेकिंग अभियान जो है वो चलाया जा रहा है। उसी के दृष्टिगत जो है आज सुबह में जो हमारा तालबेहट का कस्बा क्षेत्र है पूरा कला रोड, वहाँ पर बिना नंबर प्लेट की जो है गाड़ी पे दो संदिग्ध व्यक्ति जो है और वो दिखाई दिए थे, जिनको पुलिस टीम के द्वारा जो है चेक करने के उद्देश्य से उनको रोका गया था। उनके द्वारा जो है जैसे ही पुलिस टीम के द्वारा रोका गया था, उनके द्वारा पुलिस टीम के ऊपर जो है फायर जो है वो किया गया, जिसमें जवाबी फायर जो है पुलिस के द्वारा भी किया गया था, जिसमें एक जो संदिग्ध है उसको गोली जो है वो लगी है, पैर में गोली लगी है और वो घायल हुआ है। दूसरा व्यक्ति जो है जो इसका साथी था वो वहाँ से फरार हो गया है। जो घायल हुआ है उससे जो पूछताछ हुई है उससे पता चला है कि यह एक अंतर्राज्यीय जो है वो अपराधी है और इसका नाम संतोष कुमार है, जो कि तालबेहट क्षेत्र का रहने वाला है। इसके ऊपर एक दर्जन से ज़्यादा मुकदमे जो हैं वो इसके ऊपर हैं, जिसमें लूट है, डकैती है और अन्य कई संगीन धाराओं में इसके ऊपर ये मुकदमे जो हैं लिखे हुए हैं। और अभी ये हाल ही में एक डकैती के मामले में जो है जेल में था, एक साल से ज़्यादा समय तक जेल में रहा था और ये छूट करके आ करके पुनः वारदात जो है अपने साथियों के साथ जो है वो करने की फिराक में था। इसको तत्काल जो है इलाज के लिए हॉस्पिटल जो है वो लाया गया है। अभी इसकी स्थिति जो है ठीक है और ख़तरे से बाहर है। इस संदर्भ में अग्रिम विधिक कार्रवाई जो है वो की जा रही है।
ठीक है।
इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहिए इंडियन टीवी न्यूज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ।
इंडियन TV news, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।